नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel Rathore sir online classes पे। आज हम आपके सामने काइंड्स ऑफ एडजेक्टिव का ये एक और वीडियो लेकर आए हैं और इसमें हम जो हमारे एडजेक्टिव के जो काइंड्स की जो सीरीज़ चल रही थी उस उसका ये लास्ट एडजेक्टिव है और इसमें हम पढ़ेंगे एम्फेसाइजिंग एंड Exclamatory एडजेक्टिव्स। हालांकि ये इतने महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन फिर भी हमको इनका नॉलेज होना आवश्यक है। और वैसे तो देखिए, एम्फेसाइजिंग का मतलब होता है कि किसी चीज़ पे जोर देना, और एक्सक्लेमेटरी जैसे हमने पढ़ा था ना, एक्सक्लेमेटरी जो हमारे पार्ट्स ऑफ स्पीच है उसी के अंदर जो और जो सेंटेंस भी हमने पढ़े हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस, तो उसी का एक प्रकार है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं ये चाहूँगा कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेवें और साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं ये चाहूँगा कि आप इस वीडियो को 10 बच्चों को शेयर करें ताकि जो बच्चे लॉकडाउन में पढ़ाई से वंचित हैं उन बच्चों तक ये वीडियो पहुंच सके। इसे आप चाहे गुरु दक्षिणा मान लीजिए, और आप चाहें तो हमें व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम, यूट्यूब और टेलीग्राम पे भी हमको फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे जाएंगे, जाएंगे और आप Rathore sir online classes search करेंगे तो आपको हमारी ये वीडियो मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं कि देखिए, कुछ सेंटेंस ऐसे होते हैं जिसमें जैसे एक तो हमारे एक वर्ड होता है ऑन। ऑन का मतलब होता है खुद का, और एक होता है वेरी। तो अब मैं आपके सामने कुछ सेंटेंस लेके आऊंगा, इसमें जो ऑन और वेरी हैं ये वाक्य में जोर देने के लिए या वाक्य को प्रभावशाली बनाने के लिए हम इन शब्दों का प्रयोग करते हैं। तो वो किस प्रकार करते हैं वो देखिए। जैसे एक सेंटेंस मैं आपके सामने लेकर आया हूं, I saw, I saw it with my own eyes, मैंने इसे अपनी खुद की आंखों से देखा था। अब यहां पे जो ऑन जो वर्ड आया है ये आई से पहले आया है, यानी कि ये किसका काम कर रहा है, एक एडजेक्टिव का काम कर रहा है, और साथ ही साथ ये वाक्य पे जोर देने का काम कर रहा है। यानी कि हम किसी भी वाक्य में जब जोर देकर कहते हैं या जब नाउन को हमें एक तरह से नाउन के ऊपर प्रेशर बनाने के लिए हम कोई एडजेक्टिव यूज करते हैं, उसे हम एम्फेसाइजिंग एडजेक्टिव कहते हैं। इसमें वेरी, ऑन, इस प्रकार के जो वर्ड्स हैं वो यूज़ किए जाते हैं। तो जैसे मैंने ये कहा ना, जब I saw it with my eyes, अगर सपोज मैं इस एडजेक्टिव को हटा के मैं कहता हूँ तो इसका मतलब होगा कि मैंने इसे अपनी आंखों से देखा, तो इस, इसका में है। लेकिन मैं अगर मैं इससे कहूँ कि मैंने इसे खुद अपनी खुद की आंखों से या खुद की आंखों से मैंने देखा, तो वाक्य में एक तरह से एक इम्फेसिस आ जाता है, एक हम उसके ऊपर दबाव एक महसूस करते हैं कि मैं I saw it with my own eyes, मैंने इसे अपनी खुद की आंखों से देखा। He was beaten at his own game, उसने अपना खुद का खेल खराब कर लिया, या अब उसने अपने, he was beaten at his own game. आगे देखिए, माइंड योर ओन बिजनेस, एक ये वाक्य है काफ़ी चलन में है कि तुम अपना खुद का काम करो। जैसे मान लीजिए कोई आपके काम में टांग अड़ाता है तो आप उसको बोल देते हैं कि माइंड योर ओन बिजनेस, कि आप अपना खुद का काम करो, मतलब मेरे टांग में दखल अंदाजी मत करो, आप अपना खुद का काम करो। आगे देखिए, he is his own master, वह अपना खुद का मालिक है, मतलब उसके ऊपर किसी का प्रभाव नहीं है, वह अपनी मर्जी का खुद मालिक है। तो जब यहाँ पे हम किसी वाक्य को कोई जोर देना हो तो हम ओन का प्रयोग करते हैं। आगे देखिए, that is the very thing we want. अब देखिए यहाँ पे ऑन की जगह वेरी का यूज किया गया, तो that is the very thing we want, कि ये वही चीज़ है जो हमें चाहिए। तो यहाँ पे जो वेरी जो शब्द आया है वो वही चीज़ के एवज में आया है, ये वही चीज़ है, ये यही वो चीज़ है जिसे जो हमें चाहिए। तो इसमें वाक्य में हम जोर देने के लिए हम, हमने यहाँ पे वेरी का यूज किया। When all else left my cause, जब सभी एल्स लेफ्ट माई कॉज, सभी जो दूसरे जो और जो थे वो मेरे लिए कुछ उसको कॉज को छोड़ के चले गए। तो कहने का मतलब है ऑन है, वेल है, वेरी है, ऑल है। जब ये, ये शब्द वाक्य में जोर देने के लिए प्रयोग किए जाते हैं, इन्हें हम एम्फेसाइजिंग एडजेक्टिव कहते हैं। आगे देखिए, my very adversary took my part, मेरे जो घोर जो प्रतिद्वंद्वी जो थे उन्होंने भी मेरी, मेरा पक्ष लिया। टुक माई पार्ट मीन्स मेरा पक्ष लिया, यानी कि मेरे घोर प्रतिद्वंदियों ने भी मेरा पक्ष लिया, यानी कि वेरी है ना, यहाँ पे घोर, यहाँ पे वेरी का मतलब बहुत जो अत्यधिक बोलते हैं जिसको, मेरे जो अत्यधिक प्रतिद्वंदी या अत्यधिक विरोधी जो लोग थे या जो बिल्कुल घोर जो मेरे प्रतिद्वंदी थे उन्होंने भी मेरा पक्ष लिया। तो यहाँ पे हमने वेरी का जो यूज़ किया है वो एम्फेसाइजिंग एडजेक्टिव के रूप में इसका उपयोग किया है। आगे देखिए, the word what is sometimes use an exclamatory adjective. अब एक शब्द है हमारे वाट। वाट जैसा कि आप जानते हैं वाट का मतलब क्या होता है, वाट का मतलब जो भी होता है, ठीक है।
तो इसमें कई बार हम इसका उपयोग भी विस्मय बोधक एडजेक्टिव के रूप में, Exclamatory adjective का मतलब विस्मय बोधक एडजेक्टिव के रूप में भी हम इसका उपयोग करते हैं। कैसे देखिए कि व्हाट जीनियस, क्या जीनियस आदमी है ना। तो हमने यहाँ पे क्या जो है वो प्रश्न पूछने के लिए इसका उपयोग नहीं किया है, हमने इसका उपयोग इस जीनियस की क्वालिटी को बताने के लिए किया है कि देखो कितना ब्रिलियंट आदमी है, कितना जीनियस आदमी है। What genius, what folly, what an idea. तो ये जो वहां पे इन सब सेंटेंसेस में जो व्हाट जो आ रहा है, ये एक्सक्लेमेशन यानी विस्मय दिखाने के लिए हम इसका उपयोग कर रहे हैं, और जस्ट नाउन से जस्ट पहले आने के कारण ये एक एडजेक्टिव के रूप में काम कर रहा है, इसलिए इसे हम Exclamatory adjective कहेंगे। आगे देखिए, व्हाट अ ब्लेसिंग. अब यहाँ पे भी देखिए जो ब्लेसिंग है एक नाउन है, उससे पहले हमने क्या लगा दिया, व्हाट लगा दिया। लेकिन यहाँ पे एक ध्यान देने वाली बात, योग्य बात यह है कि इसमें जो ए का जो उपयोग हुआ है वो वाट और ब्लेसिंग के बीच में आया है। जैसे व्हाट एन आइडिया, तो यहाँ पे भी एन का प्रयोग हमने किसके, किसमें, वाट और उसके ऊपर में। तो देखिए आर्टिकल का यूज इतना कोई इंपॉर्टेंट वो नहीं है, लेकिन इसमें जो एक्सक्लेमेटरी जो वर्ड आ रहा है वाट, उसका आगे देखिए, what a piece of work is man, कि आदमी भी भगवान का कितना शानदार, यहाँ पे जो वाट जो आया है एक विस्मय दिखाने के लिए, एक एक्सक्लेमेशन दिखाने के लिए हमने इसका उपयोग किया है। तो इसी के साथ जो हमारे ये वीडियो समाप्त हुआ। नेक्स्ट वीडियो में हम, हम इसकी कुछ प्रैक्टिस एक्सरसाइज करेंगे, और तब तक रहिए खुश रहिए, मस्त रहिए। और इस वीडियो को मेरा कहना मानिए, आपको दस लोगों को, दस बच्चों को शेयर करना है ताकि उन्हें भी इसका फ़ायदा मिल सके। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।